नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है और आप लोगों के लिए जो है महत्वपूर्ण जो है राजस्थान जीके की इम्पोर्टेंट क्लास लेके आ गया हूं, जो कि 11 दिसंबर को एग्जाम होने वाला है आपका किसका, vanrakshak का। ठीक है, तो आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट जो क्लास है वो लेके आ गया हूं। पेपर जो है इन्हीं क्वेश्चनों से बनने वाला है। यदि आपका जो नाम है जो 11 तारीख को एग्जाम है फर्स्ट पारी सेकंड पारी में, तो आप इसे ज़रूर देखें और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। चलिए अब शुरू करता हूं मैं आज की इस प्यारी सी क्लास की शुरुआत, और पेपर यहीं से सेट होने वाला है। राजस्थान में उत्पादन क्षमता के आधार पर भूमि के प्रकार हकत बहत का अर्थ है, बताइए। राजस्थान में उत्पादन क्षमता के आधार पर भूमि के प्रकार हकत बहत का क्या अर्थ है, बताइए। सभी विद्यार्थी इसका राइट आंसर दे सकेंगे तो जल्दी से दीजिएगा। क्या हो जाएगा? सिंचाई एवं कृषि के लिए उपयुक्त भूमि को जो क्या कहते हैं, हकत बहत का अर्थ क्या है? हकत बहत का अर्थ है सिंचाई एवं कृषि के लिए उपयुक्त भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन, मारवाड़ में दामनी क्या है? तो मारवाड़ में जो दामनी है, तो दामनी किसे कहा जाता है? तो दामनी जो है एक प्रकार की क्या होती है, ओढ़नी होती है। क्या होती है? एक प्रकार की ओढ़नी होती है दामनी। पोमचा क्या होता है? स्त्रियों के ओढ़ने का एक वस्त्र होता है। और आपसे पूछा जाए कि बेटे के जन्म पर कौन सा वस्त्र पहना जाता है, तो पीला पोमचा पहना जाता है। जबकि लड़की के जन्म पर कौन सा जो पोमचा पहना जाता है, तो गुलाबी रंग का पोमचा पहना जाता है। तो ये चीज़ें भी आप याद रखना, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है सभी विद्यार्थियों के लिए। चलो नेक्स्ट प्रश्न है, कछवाहा राजवंश के संस्थापक है। कछवाहा राजवंश के संस्थापक थे, कछवाहा राजवंश के संस्थापक थे दूल्हे राय। कौन थे? कछवाहा राजवंश के जो संस्थापक थे दूल्हे राय थे। और आपको याद रखना है कि ग्यारह सौ सैंतीस में बड़ गुजरों को हराकर दौसा को अपनी जो है प्रथम राजधानी बनाया था दूल्हे राय ने। किसने? दूल्हे राय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए, राजस्थान का उच्च न्यायालय की प्रमुख पीठ कहाँ है? तो राजस्थान का जो उच्च न्यायालय है उसकी प्रमुख पीठ, प्रमुख पीठ कहाँ है? जोधपुर में। और खंड पीठ की बात करें तो जयपुर में। प्रमुख पीठ आपकी जोधपुर में है और अन्य पीठ या खंड पीठ की बात करें तो जयपुर में है। ठीक है, मुख्य पीठ आपकी जोधपुर में। अगला क्वेश्चन, छप्पन बेसिन किस जिले में स्थित है? <coughs> सॉरी दोस्तों, छप्पन बेसिन या छप्पन का मैदान कहाँ पर है? तो छप्पन बेसिन या छप्पन का मैदान कहाँ है? बांसवाड़ा में है, छप्पन गांवों के समूह को। ठीक है, तो ये आप लोग याद रखिए, छप्पन का मैदान माही नदी के किनारे बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ के मध्य, बांसवाड़ा व प्रतापगढ़ के जो मध्य का स्थान है वो क्या है? छप्पन का मैदान है। तो ये आप लोग याद रखना। और दोस्तों कांटल प्रतापगढ़ में स्थित जो महाली का तट तटवर्ती बाग है ना, माही नदी का जो तटवर्ती भाग है जिसे क्या कहते हैं, प्रतापगढ़ में कांटल कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप याद रखना। माही नदी जो है कर्क रेखा को दो बार काटती है और दक्षिण से आती है और दक्षिण में चली जाती है, तो यू आकार का शेप बनाती है, ये भी आप याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा स्थल राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र नहीं था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का केंद्र कौन सा नहीं था अठारह सौ सत्तावन में? तो इसका जवाब आप लोग दे सकते हैं। तो जयपुर नहीं था, जबकि आउवा था, अजमेर था और नीमच था, तो ये तो थे, परंतु यहाँ पर जो जयपुर स्थान दिख रहा है आपको, जयपुर स्थान नहीं था। शुरुआत जो हुई थी राजस्थान में प्रथम विद्रोह की शुरुआत हुई थी नसीराबाद छावनी, जो कि अजमेर में 28 मई अठारह सौ सत्तावन को इसकी शुरुआत हुई थी, 28 मई अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आप याद रखना। अगला क्वेश्चन, गरासिया जनजाति द्वारा किए जाने वाला नृत्य। जो गरासिया जनजाति है इसके द्वारा जो किया जाने वाला नृत्य है वो नृत्य कौन सा है? तो गरासिया जनजाति द्वारा किए जाने वाला नृत्य है वालर। कौन सा नृत्य है? वालर नृत्य है। तो आप लोग याद रखिएगा कि वालर नृत्य किस जनजाति का है? तो गरासिया जनजाति का है। बिना वाद्य यंत्र के धीमी गति का अर्धवर्त में इस डांस को किया जाता है, बिना वाद्य यंत्र। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो यहाँ पर कुछ चार जोड़े दे रखे हैं, तो इनमें से आपको बताना है कि कौन सा जोड़ा है जो गलत है। तो आप बताइए, मीराबाई का मंदिर चित्तौड़गढ़ मेड़ता में है, सही है। एकलिंग मंदिर ये उदयपुर में है। करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में। परंतु जो सूर्य मंदिर है, सूर्य मंदिर कहाँ है जल्दी से कमेंट करके बताओ। तो सूर्य मंदिर कहाँ पर है, ठीक है, जल्दी से बताओ। तो यहाँ पर सूर्य मंदिर क्या है, गलत है आपका। क्या हो जाएगा, सूर्य मंदिर आपका भरतपुर में नहीं है, ठीक है। सूर्य मंदिर कहाँ कहाँ है? तो सूर्य मंदिर चित्तौड़गढ़ में है, जो कालिका माता का मंदिर है। गंगाधर चित्तौड़गढ़ में, सहेलियों का मंदिर पद्मनाभ, ये भी सूर्य मंदिर था। ओसिया, गलताजी, भीनमाल, ये जब सब क्या थे सूर्य मंदिर थे, परंतु यहाँ पर जो है कोई भी भरतपुर में नहीं है, ठीक है ना, यहाँ पर भरतपुर में नहीं है, तो आप याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए नौवें नंबर का, सुमेलित करना है पुस्तक और लेखक। पुस्तक और लेखक को क्या करना है, सुमेलित करना है। तो आप फटाफट से सुमेलित कीजिए। तो बताइए, जो पुस्तक है राधा, इसके लेखक कौन है? पुस्तक जो राधा है इसके लेखक है सत्य प्रकाश जोशी। मरु मंगल जो पुस्तक है इसके लेखक है सुमेर सिंह शेखावत। राधा के लेखक कौन है? सत्य प्रकाश जोशी। और आपकी जो मरुमंगल है, मरुमंगल के लेखक है सुमेर सिंह, ठीक है। बाथा में भूगोल, बाथा में भूगोल इसके लेखक है हरीश बदानी। कौन? हरीश बदानी। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर कौन सा आपका राइट आंसर होता है? तो option number the is right answer, ठीक है मित्रों। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं आगे। तो प्रश्न है आपका, राजस्थान में राज प्रमुख का पद कब समाप्त हुआ? तो राजस्थान में जो राज प्रमुख का पद है इसे समाप्त कर दिया गया और राज्यपाल का पद जो है गठित किया गया। तो ये कब किया गया? तो ये किया गया था जब सातवां चरण था, लास्ट चरण था, 1 नवंबर 1956 को क्या हुआ, राज प्रमुख का पद समाप्त कर दिया और उस दिन पहले राजस्थान के गवर्नर यानी कि राज्यपाल बने गुरुमुख निहाल सिंह जो है प्रथम राज्यपाल बने उस समय। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। आप लोगों के लिए बहुत ही प्यारा गजब का क्वेश्चन है, आंसर दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा बेमेल है? राष्ट्रीय उद्यान और जिला, कौन सा बेमेल है आप लोग बता सकते हैं। राष्ट्रीय मरु उद्यान जो कि कहाँ है? जैसलमेर में है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर में, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान अलवर में है, जबकि केलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान ये करौली में नहीं है मित्रों। कहाँ है तो फिर करौली में नहीं है, यह है भरतपुर में, जिसे पक्षियों का आश्रय स्थल के रूप में जाना जाता है, जो कि एन एच इक्कीस पर स्थित है। ठीक है ना मित्रों, तो आप लोग ये याद रखना है। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन ये रहा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सारे बच्चे आंसर देना, ठीक है। राणा सांगा के द्वारा लड़ी गई निम्न लड़ाइयों का सही कालक्रम होगा। तो राणा सांगा के द्वारा जो लड़ी गई जो निम्न लड़ाइयाँ हैं उनका कालक्रम आपको बताना है। तो बताइए आप सभी लोग कालक्रम, ठीक है, बताइए। जो पहले हुआ था वो पहले लिखना है और बाद वाला बाद में। खातौली का युद्ध कब लड़ा गया? खातौली का युद्ध 1517 में। बयाना का युद्ध कब लड़ा गया? 1527 में। गागरोन का युद्ध कब लड़ा गया? 1519 में। तो आप आंसर लगा सकते हैं, सबसे पहले खातौली का युद्ध आएगा, फिर आपका गागरोन आएगा, फिर बयाना का आएगा। तो दो और आपका तीन एक, दो तीन एक इसमें आ रहा है, ऑप्शन नंबर दो में आ रहा है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट प्रश्न। संत भूरी बाई अलख का कार्यक्षेत्र था। संत भूरी बाई अलख का कार्यक्षेत्र था। संत जो भूरी बाई थी अलख, संत भूरी बाई अलख का जो है कार्यक्षेत्र क्या था? तो इनका कार्यक्षेत्र था दोस्तों मेवाड़। क्या था? मेवाड़ था इनका कार्यक्षेत्र। नेक्स्ट प्रश्न, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद यानी कि आर्टिकल राज्यपाल के कार्यकाल से संबंधित है? कार्यकाल से संबंधित है कि राज्यपाल का इतने दिन कार्यकाल रहेगा, ये मामला है, तो ये किसमें संबंधित है? तो ये है पदावधि, यानी कि जो कार्यकाल है वो आर्टिकल 156 में है। किसमें? आर्टिकल 156 में। राज्यपाल के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट जो एक्ट है वो बता देता हूँ, जैसे कि आर्टिकल 153, ये प्रत्येक राज्य के लिए राज्यपाल, इससे संबंधित है अनुच्छेद 153। परंतु आर्टिकल 154 राज्य के कार्यपालिका की शक्ति राज्यपाल में क्या होती है? निहित होती है।
155 जो आर्टिकल है उसमें है राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा, ये चीज़ जो है 155 में है। जबकि जो 156 है इसमें पदावधि है यानी कि कार्यकाल है, जबकि आर्टिकल 157 में राज्यपाल की योग्यताओं के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन, नीमूचाणा किसान आंदोलन हत्याकांड राजस्थान की किस रियासत से संबंधित है? तो नीमूचाणा मैंने कल भी बताया था आप लोगों को ये कि नीमूचाणा जो हत्याकांड है ये राजपुताना की किस रियासत से, या नरसंहार, इसको बोला जाता है नरसंहार, ठीक है। तो नीमूचाणा किसान आंदोलन जो थे अलवर का है। कहाँ का है? अलवर। कब हुआ था ये? 14 मई 1925 को, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग याद रखना। लगभग यहाँ 800 जो है किसान मारे गए थे। कौन, कितने? 800 किसान के करीब यहाँ पर जो है मारे गए थे। कौन थे यहाँ के दोस्तों जिन्होंने मारे थे? ये छज्जू सिंह। छज्जू सिंह ने अंधाधुंध गोलियां चलाई थी। तो ये चीज़ भी आप लोग याद रख लीजिएगा। और अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं आप लोगों के लिए। तो अगला क्वेश्चन ये रहा, तो क्वेश्चन है निम्नलिखित में से सुमेलित कीजिए। तो आप लोगों को सुमेलित करना है तो मिलान कीजिएगा, सुमेलित कीजिए। तारागढ़ किला, तारागढ़ का किला कहाँ है? तारागढ़ का किला एक तो अजमेर में और एक बूंदी में। तो ऑप्शन में कौन सा दिख रहा है? अजमेर, अजमेर लगाई। जयगढ़ जयपुर में है। कीर्ति स्तंभ चित्तौड़ में, इसी को विजय स्तंभ, विष्णु स्तंभ और जो है इसी को सब कुछ बोला जाता है, ठीक है। मेहरानगढ़ जो कि जोधपुर में राव जोधा के द्वारा बनवाया गया। तो इस प्रकार अपना ऑप्शन नंबर श इज राइट आंसर होता है, ठीक है ना मित्रों। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हवा महल के बारे में कुछ यहाँ पर आपको आंसर बताना है हवा महल के बारे में। तो हवा महल, हवा महल जयपुर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर दीजिएगा। हवा महल एक 5 मंजिला संरचना है यानी कि इमारत है, सही बात है, है ना। हवा महल महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था, ये बात भी सही है। तो 1 और 2 दोनों सही है, यानी कि ऑप्शन नंबर द राइट आंसर है। यहाँ पर कितनी जो है खिड़कियां हैं दोस्तों, इसमें जो है कितनी खिड़कियां हैं, इसमें जो है मुख्य खिड़कियां कितनी है, 365 है और टोटल कितनी है 953। तो याद रखना कि 365 तो इसमें मुख्य खिड़कियां हैं, जबकि टोटल 953 हैं। तो ये चीज़ें भी आप याद रखना। और इसका निर्माण 1799 ईस्वी में करवाया गया हवा महल का। और इसकी मंजिलों का नाम तो आप याद रख लेना, रखे तो पांचों मंजिल है, शरद मंजिल, हवा मंजिल वगैरह जितने भी है ना, तो आप लोग इनका याद रख लेना कृपया। अगला क्वेश्चन है आपके लिए, किस दरबार में निहाल चंद अधिकारी दरबारी चित्रकार के रूप में कार्यरत थे? किसके दरबार में निहाल चंद आधिकारिक दरबारी चित्रकार के रूप में कार्य करते थे, बताइए। निहाल चंद तो सभी को पता है सावन सिंह जो कि अजमेर के थे, अजमेर यानी कि किशनगढ़ के थे। और जो है निहाल चंद थे, ये निहाल चंद ने ही दोस्तों बनी ठनी का चित्र बनाया था। बनी ठनी का जो चित्र है वो इन्हीं के द्वारा बनाया गया था, तो ये आप लोग याद रखना।
और इस शैली को जो आकर्षण यानी कि जो प्रसिद्ध करने का जो श्रेय जाता है वो एरिक डिक्सन व फैयाज अली को जाता है। एरिक डिक्सन व फैयाज अली को जाता है। अगला क्वेश्चन, कुंडा पंथ के प्रणेता <coughs> सॉरी मित्रों, कुंडा पंथ के प्रणेता कौन थे? कुंडा पंथ के जो प्रणेता है वह कौन थे? तो राव मल्लीनाथ। कौन? कुंडा पंथ के जो प्रणेता है वह राव मल्लीनाथ जी थे। कुंडा पंथ के प्रणेता राव मल्लीनाथ जी थे। याद रखना, योगी के कपड़े पहनाकर राज तिलक किया था राव मल्लीनाथ जी का। ठीक है, राव मल्लीनाथ जी का जो मंदिर है वह तिलमाड़ा बाड़मेर में है और रानी रूपादे का जो मंदिर है माया जाल बाड़मेर में है। तो रानी रूपादे का मंदिर पूछे कि कहाँ है, तो माया जाल में है। माया जाल कहाँ पर है? बाड़मेर में है। अगला क्वेश्चन, अलवर व भरतपुर के जोगियों द्वारा किस प्रकार की सारंगी बजाई जाती है? तो अलवर और भरतपुर के जो जोगी है, ठीक है, उनके द्वारा जो किस प्रकार की सारंगी बजाई जाती है? तो जोगिया सारंगी बजाई जाती है। कौन सी सारंगी? जोगिया सारंगी बजाई जाती है, तो याद रख लेना। ठीक है मित्रों, चलो नेक्स्ट प्रश्न आप लोगों के लिए ये रहा। आम चुनाव में एक व्यक्ति अपने मताधिकार का उपयोग कर सकता है। कब कर सकता है? वह भारत का नागरिक हो, सही बात है। उसकी उम्र जो है 18 वर्ष से कम नहीं हो, सरकार सरकार में लाभ के किसी पद पर नहीं हो, ये गलत है। ठीक है, वो किसी भी पद में हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, वो वोट कर सकता है। ठीक है, तो एक और दो सही है। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का कौन सा क्षेत्र बेल बूटों की छपाई की परंपरागत कला के लिए जाना जाता है? तो बेल बूटों की छपाई, तो ये सभी को पता होगा, बेल बूटों की छपाई के लिए जाना जाता है। तो बगरू, बगरू जो है बेल बूटों की छपाई के लिए प्रसिद्ध है, परंतु बोर्ड ने इसे क्या कर दिया था दोस्तों, इस क्वेश्चन को डिलीट कर दिया था। अब क्यों करा था? क्योंकि सांगानेर भी उन्होंने सोचा होगा कि दोनों ही हैं, सांगानेर और बगरू, परंतु ज़्यादा है जो सही क्वेश्चन बैठता है यहाँ पर बेल बूटों की छपाई के लिए बगरू। यदि बगरू ऑप्शन नहीं हो तब आप सांगानेर लगा सकते हो। ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, चलिए तेईसवें नंबर का क्वेश्चन आप लोग देख लीजिएगा। राजस्थान के राज्यपाल के संबंधित जो निम्न कथन है उस पर आप लोगों को क्या करना है, विचार विमर्श करना है। विचार कीजिए, चलो विचार कीजिएगा राज्यपाल के बारे में। तो उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, बात सही है। उसकी आयु कम से कम 35 वर्ष होनी चाहिए, उसमें लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता होनी चाहिए। ठीक है, तो ये गलत है। ठीक है, वो राज्य लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता होनी चाहिए, तो ये गलत है। वह एक इससे अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, सही है। तो एक, दो और चार सही है, तो ये किस ऑप्शन में, द ऑप्शन राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हाडोती का सुरंगा मेला कहाँ जाता है? तो हाडोती का सुरंगा मेला किसको कहा जाता है? तो हाडोती का जो सुरंगा मेला है वह कहा जाता है चंद्रभागा मेला को, जो कि जाला झालावाड़ में बढ़ता है। ठीक है, तो हाडौती का सुरंगा मेला चंद्रभागा मेले को कहा जाता है। सीताबाड़ी का मेला जो बढ़ता है दोस्तों, सीताबाड़ी केलवाड़ा बारा में, इसे सहयोग जनजाति का कुंभ या हाडौती का कुंभ या हाडौती का सबसे बड़ा मेला माना जाता है। और यह मेला बढ़ता है दोस्तों सीताबाड़ी का जो मेला ज्येष्ठ अमावस्या को। कब? ज्येष्ठ अमावस्या को। अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे राजस्थान निम्न में से किसे राजस्थान के लोकायुक्त के अधिकार क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया जा गया है? तो लोकायुक्त के अधिकार क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है तो किसे नहीं किया गया है? तो वह नहीं किया गया मुख्यमंत्री को। मुख्यमंत्री के अलावा सभी को किया गया है, जिले का मुखिया हो, मंत्री हो, राज्य राजस्थान राज्य द्वारा स्थापित निगमों में कार्यरत सदस्य हो। अगला क्वेश्चन, निम्न में से उस समूह का चयन कीजिए जिन्होंने तीन या अधिक अवसरों पर राजस्थान के मुख्यमंत्री पद शपथ ली है। चलो इसका भी बताइए दो। तो इसका सही जवाब होता है मोहनलाल सुखाड़िया, हरदेव जोशी और वर्तमान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत। ठीक है, तो ये क्या है, तीनों ही तीन बार मुख्यमंत्री बन चुके हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सही है? तो कौन सा युग्म है जो एकदम सही है? संस्थान दे रखे हैं और स्थापना दे रखी है, तो बताओ फटाफट। तो सभी आंसर बताएंगे इसका कौन सा युग्म सही है। तो सही है राजस्थान साहित्य अकादमी 28 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन। तो राजस्थान साहित्य अकादमी 28 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन सही है। जबकि यहाँ पर आप लोग अलग-अलग चीज़ें देख रहे हैं, तो ये चीज़ें भी मैं आपको बता देगा हूँ। ठीक है, जैसे राजस्थान संगीत नाटक अकादमी जोधपुर उन्नीस सौ सत्तावन, ठीक है, राजस्थान संगीत संस्थान जयपुर उन्नीस सौ पचास। तो ये चीज़ें भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, तिल चौथ संकट चौथ मनाई जाती है, तो ये सर्दी के समय आती है लगभग जनवरी में। महीना पूछे तो आपसे जनवरी होगा, ठीक है, क्योंकि इस समय जो है बरवाड़ा चौथ माता के बड़ा मेला लगता है, इसलिए मुझे तो पता है। तिल चौथ या बड़ी चौथ भी बोलते हैं हमारी तरफ, संकट चौथ मनाई जाती है। तो ये कब मनाई जाती है? तो ये मनाई जाती है माघ कृष्ण चतुर्थी को। किसको? माघ कृष्ण चतुर्थी को मनाई जाती है। तो ये आप लोग याद रखिएगा। और आपसे पूछा जा सकता है कि चतरा या चतड़ा चौथ या गणेश चतुर्थी, कभी ऐसा आया आपसे कि चतरा कब मनाया जाता है या चतड़ा चौथ कब मनाई जाती है या गणेश चतुर्थी कब मनाई जाती है? तो भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी को मनाई जाती है। अगला क्वेश्चन, इसे छोड़ दीजिए। अगला क्वेश्चन है R S H R C, R S H R C के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। तो R S H R C के अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है, तो ये नियुक्ति की जाती है, बताइए।
राज्यपाल के द्वारा, है ना। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता वाली समिति की अनुशंसा पर राज्यपाल द्वारा। तो ये आपका जो है 30 परसेंट मैंने कंप्लीट करवा दिए। 11 तारीख दिसंबर को आपका एग्जाम है, फर्स्ट पारी एंड सेकंड पारी में। तो दोस्तों आप लोगों के लिए जो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ ये ब्रह्मास्त्र से कोई कम क्वेश्चन नहीं है। आपकी यदि सफलता चाहते हो आप लोग और आप चाहते हो कि आपके अच्छे नंबर आए और आपका सिलेक्शन हो सके vanrakshak में, तो आपको जो क्लासें मैं पढ़वा रहा हूँ आप इन क्लासों को एक नहीं दो दो बार आप रट लीजिए, क्योंकि सारे क्वेश्चन यहीं से आने वाले हैं। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने सभी साथी दोस्तों के साथ। धन्यवाद मित्र।